हेलो स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो है Class LKG के बच्चों के लिए। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी हिंदी चैप पार्ट एट Matrao का परिचय। तो इससे क्या होता है, Matrao का परिचय से पहले हम ये देखते हैं कि हमारे स्वर कौन-कौन से स्वर होते हैं, क्या होते हैं, स्वर के कितने भेद होते हैं, स्वर की Matrao को हम लोग कैसे लिखते हैं। तो इससे पहले हम लोग क्या करेंगे कि सबसे पहले हम लोग देखना देखेंगे कि स्वर किसे कहते हैं। जो हम लोग को पता चलेगा स्वर, उसके बाद हमें पता चलेगा कि स्वर की मात्राएं या फिर उसका परिचय हम लोग किस तरह देते हैं। सबसे पहले हम लोग आते हैं स्वर पे। तो वे वर्ण जिनके उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता की आवश्यकता नहीं होती है वे स्वर कहलाते हैं। जैसे क्या कहा जा सकता है कि स्वर में ऐसा क्या होता है कि जब हम स्वर में मतलब कोई भी हमारा स्वर जो होता है तो उसको हम लोग जब उच्चारण करते हैं, जब उसको हम लोग बोलते हैं तो उसमें हम लोग कोई भी और अन्य स्वर की सहायता नहीं लेनी पड़ती, उसकी कोई आवश्यकता ही नहीं पड़ती है कि हम लोग अन्य स्वर की सहायता लें। अब आते हैं स्वर संख्या में ग्यारह होते हैं। स्वर संख्या संख्या में कैसे ग्यारह होते हैं, जैसे अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। तो यहाँ तक औ तक जो होता है वो हमारा टोटल ग्यारह स्वर होता है। और अन आ को हम लोग नहीं ले सकते, अन जो होता है वो अनुस्वार होता है और अ जो होता है वो विसर्ग होता है। तो इस प्रकार से हम लोग उसको स्वर में इंक्लूड नहीं करते हैं। तो टोटल हमारा कितना स्वर होता है वो ग्यारह होते हैं। स्वर की संख्या कितनी होती है तो ग्यारह होती है। अब आते हैं हम लोग स्वर के भेद में आते हैं कि स्वर कितने भेद के होते हैं, कौन-कौन से होते हैं। तो स्वर के दो भेद होते हैं। स्वर के कितने भेद होते हैं तो वो दो भेद होते हैं। एक होता है ह्रस्व स्वर जिसमें आते अ, इ, उ, री ह्रस्व स्वर कहलाते हैं। इनका उच्चारण करने में कम समय लगता है। ह्रस्व स्वर में हमारे तीन ही चार आते हैं, जैसे अ, इ, उ, री। तो इसको क्या कहते हैं कि हम लोग हल्का सा झटका में पढ़ते हैं, इसको हम लोग बोलने में ज़्यादा समय नहीं लगता। जैसे अगर क जैसे मतलब आ का तो कोई मात्रा होता नहीं है, तो इसमें क्या करते हैं हम लोग कि इसमें हम लोग का जब इसको हम लोग वर्ण विच्छेद करते हैं तो हमारा पता चलता है कि अ का कोई मात्रा नहीं होता है। ये क्या होता है कि हर एक व्यंजन में ये अ जो होता है वो जुड़ा रहता है। तो इसको जब वर्ण विच्छेद करते हैं मतलब सबको अलग अलग करते हैं, व्यंजन को अलग अलग पार्ट में करते हैं किसी शब्द को जोड़ने के लिए, तो उसमें हमारा पता चलता है कि अ की कोई मात्रा नहीं होती है और इसे हम लोग को बोलने में ज़्यादा समय नहीं लगता। इसको हम लोग हल्के से झटके में पढ़ते हैं। जैसे अ की मा, जो ई की मा, ई हम लोग पढ़ते हैं ई, तो ई क्या होता है कि हल्के से हम लोग पढ़ा जाता है, इसमें ज़्यादा बोलने में समय नहीं लिया जाता है और ना ही ले सकते हैं। तो इसी हम लोग ह्रस्व स्वर बोलते हैं। अब आते हैं दूसरा, दूसरा दीर्घ स्वर। दीर्घ स्वर में क्या होता है, इसमें क्या होता है कि इसमें बोलने में ज़्यादा जब इसकी कोई भी स्वर में इसमें जो भी स्वर आते हैं जब इनकी उच्चारण करते हैं, जब इनको हम लोग पढ़ते हैं तो इसमें हम लोग को ज़्यादा समय लिया जाता है, क्योंकि इसमें ज़्यादा समय लगेगा ही। जैसे अ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। तो इस सबको जितने भी इसमें जितने स्वर आ रहे हैं इसमें हम लोग को बोलने, ये सब स्वर को हम लोग को टाना जाता है, थोड़े हम लोग को टाइम लगता है बोलने में, मतलब इसको हम लोग थोड़ा टाइम लेके बोल सकते हैं, इसे नहीं हल्का सा हम बोल दिए, इस तरह से नहीं इस होता है। तो ये होता है हमारा दीर्घ स्वर। अब हम आते हैं स्वर और उनकी मात्राएं। तो अब देखते हैं स्वर और उनकी मात्राएं की वो कैसी कौन सी मात्रा होती है। जैसे हिंदी में स्वर दो तरह के लिखे जाते हैं। हिंदी में क्या होता है कि दो तरह के स्वर लिखे जाते हैं। पहला होता है अपने मूल रूप में, जैसे आराम, इमली, ऊन आदि, जो क्या होता है ये अपने मूल रूप में होते हैं, जैसे इनका कोई रूप अलग रूप नहीं होता है। जैसे क्या होता है कि जैसे आराम आया तो ये आ की मात्रा है, तो ये क्या हुआ कि अपने मूल रूप में ये ले लिया, क्योंकि इसमें हम लोग कोई आ, जैसे ये खुद आ ऑलरेडी है और हम लोग इसको ऑलरेडी लिख चुके। अगर यहाँ पे हम लोग लिखते काम तो होता हमारा कि ये नहीं, ये ऑलरेडी ये मूल रूप से नहीं है, क्योंकि ये क हमारा जो है वो व्यंजन है और ये आ की मात्रा लग गया है, तो इस तरह से हम लोग बोलते हैं काम। तो लेकिन ये क्या होता है, ये आ की मा-, मात्रा ऑलरेडी है, स्वर में ये हमारा आता है, तो ये क्या होता है कि ये खुद ऑलरेडी है, इसलिए हम इसको बोल सकते हैं कि ये अपने मूल रूप में है। जैसे अब आते हैं इमली, तो छोटी ई से इमली होता है, तो हम लोग क्या लिखें कि इमली है ना, तो ये ई सी छोटी ई से इमली हुआ, तो ये पहले अपना ई लिखा गया, ये स्वर हो गया। अगर हम इसी जगह पे छोटी ई की मात्रा से कोई शब्द बनाते, जैसे लिखते किसान, तो हमारा ये पता चल रहा है कि कौन सी मात्रा है, नहीं, क्योंकि ये का व्यंजन है, इसकी यहाँ पे मात्रा जब लग गया, ई की मात्रा जब लग गया, ई की मात्रा की पहचान इस तरह से होती है, तो इसमें मात्रा लग गया तो हमारा पता चल रहा है कि ये छोटी ई की मात्रा लगा, लेकिन इसमें हम लोग खुद ई लिख चुके हैं, तो इसे छोटी ई लिख चुके हैं, तो इससे हम लोग को पता चल रहा है कि ये अपने मूल रूप में है। उसी तरह होता है ऊन, तो क्या होता है कि ऊन जैसा है तो ये बड़ी ऊ है, ऊ ऊ, तो ये ऊन, तो ये अपने मूल रूप से है ना। अगर इसमें हम बोलते कि नहीं ये मून लिखो, मून, तो माँ में बड़ी ऊ की मात्रा मू ना मून, तो ये हमारा पता चलता है कि नहीं ये मत, मतलब ये व्यंजन है, व्यंजन में बड़ी ऊ की मात्रा लग गया है। लेकिन इसमें क्या है कि ये खुद ऑलरेडी बड़ी ऊ दिया हुआ है, तो इसीलिए हम लोग उसको बोलते हैं। इसमें हिंदी में दो तरह के लिखे जाते हैं, दो तरह के स्वर लिखे जाते हैं, जो होते हैं एक अपने मूल रूप में होते हैं, एक अपने मूल रूप में नहीं होते हैं। तो ये अपने मूल रूप में है तो ऊन, इसे हम लोग बोलते हैं आदि। अब आते हैं दूसरा व्यंजन के साथ मिलाकर। अब हम लोग आते हैं कि क्या करते हैं कि व्यंजन के साथ स्वर की मात्रा को मिला देते हैं। तो जैसे हो जाता है हमारा बालक, जैसे बा हमारा हो गया वो व्यंजन हो गया, ये अ की मात्रा हो गया, ये आ की मात्रा, ये आ, ये आ, यहाँ से यहाँ तक ये आ, इसमें मात्रा लगा दी हम लोग आ की मात्रा, तो हो गया बालक। अब हो गया किताब, तो किताब में हम लोग क्या किए हैं कि छोटी ई की मात्रा लगा दिए हैं, तो किताब, इसको हल्का सा पढ़ेंगे किताब, किताब, अब इसको हम लोग ज़्यादा नहीं टानेंगे। अगर इसमें यहीं पे बड़ी ई की मात्रा रहता तो हम लोग पढ़ते किताब, लेकिन यही क्योंकि ये छोटी ई की मात्रा लगा हुआ तो हम लोग पढ़ेंगे किताब।
उसी तरह भूखा, क्योंकि बड़ी ऊ की मात्रा लगा हुआ है इसमें, भूखा, बड़ी ऊ की मात्रा इस तरह से होता है कि हर व्यंजन के नीचे होता है और इसको इस तरह से घुमाया जाता है, भूखा आदि। इसमें कोई भी स्वर मूल रूप से रूप मूल रूप में नहीं लिखा गया है। इसमें क्या होता है, इसमें कुछ पता नहीं चल रहा है कि हमारा कौन सा मतलब स्वर है, पता चल रहा है इसमें, तो इसमें मात्रा दिया है ना कि ये आ की मात्रा लगा हुआ, ये तो नहीं लिखा हुआ कि इसमें आ है, पता चल रहा है ये आ दिख रहा नहीं ना, तो इसमें इसकी इस मात्रा से हम लोग पहचान रहे हैं कि इसमें आ की मात्रा जुटा हुआ है। उसी तरह होता है। अब आते हैं, हर व्यंजन में अस्वर मिला रहता है। अ के अलावा जब कोई अन्य स्वर व्यंजन से मिल जाता है तो उसका रूप बदल जाता है। इसमें बदले रूप को हम मात्रा कहते हैं। जैसे क्या होता है कि हमारा जितना भी व्यंजन होता है, जितना भी व्यंजन होता है तो उसमें हमारा अ अ अ जो होता है ये हमेशा जुटा हुआ रहता है, जुड़ा हुआ रहता है। इसमें कोई ऐसा व्यंजन ही नहीं है जो इसमें ये अ जुड़ा हुआ नहीं है। तो इसको हम लोग कैसे समझते हैं कि इसमें अ जुटा हुआ है? तो हम लोग जब इसको वर्ण विच्छेद करते हैं, मतलब वर्ण को जब अलग अलग करके लिखते हैं, जैसे इसमें लिखा गया है काम, यहाँ पे काम है, तो काम को हम लोग जब अलग कर रहे हैं तो आधा क प्लस आ, अब दिख रहा है ना ये आ, आ दिख रहा है ना, आ प्लस आधा माँ प्लस अ, तो ये माँ के साथ ये आ जुट गया। तो ये हमेशा हमारा जुटा हुआ रहता है, जो ये, ये आ तो नहीं, लेकिन ये आ हमेशा हमारा जुड़ा हुआ रहता है हर व्यंजन में। जैसे क ख ख, जैसे ख बोल रहे ख, तो उसमें भी हमारा जो अ है वो जुड़ा हुआ है कि ख, आ का साउंड आ रहा है ना, पहला ख का साउंड आ रहा है, फिर लास्ट में अ का ख। तो उसी तरह होता है काम में भी क्या होता है, ये जुटा हुआ है। तो इसको हम लोग जब हम लोग वर्ण विच्छेद करते हैं, जब वर्ण को अलग अलग करके लिखते हैं तो हमारा दिखता है कि इसमें हमारा अस्वर जो है वो जुड़ा हुआ है। जैसे इसमें दीन, तो आधा the plus छोटी प्लस ना, आधा ना प्लस अ, तो ना में हमारा अ जुटा हुआ है ना, तो इसे हम लोग बोलते हैं दीन। तो इसमें हम लोग जब वर्ण विच्छेद करते हैं तो ये सारा चीज़ हमें दिख जाता है। अब हम आते हैं मात्राओं का परिचय। तो मात्रा को हम लोग किस तरह से पहचानेंगे कि कौन सी क्या मात्रा है, तो ये जो हमारा मात्रा जो होता है ये आ का मात्रा को हम लोग इस तरह से पहचान करते हैं। जैसे अब हम लोग यहाँ पर आप देखें कि ये आ हो गया, ये तो अ तो यहाँ पे है नहीं, तो मैं पहले बोल दूं कि पहले मैं बता चुकी हूँ कि अ का कोई मात्रा नहीं होता है, क्योंकि इसको हम लोग टानते भी नहीं, हल्का सा पढ़ते कम कम नम जब जग, इस तरह से। जैसे कम नम जग जल। तो इसमें क्या होता है, हम मैं पहले बोल चुकी हूँ कि जब हम लोग वर्ण विच्छेद करते हैं तब हम लोग को दिखता है कि ये जुटा हुआ है। जैसे क, क पढ़े तो क में आधा क प्लस आ, ये जुड़ा हुआ है। फिर माँ में भी हमारा जो है वो जुड़ा हुआ है, से म आधा म आ, तो इसमें भी हमारा आ जुड़ा हुआ है। उस तरह ई, छोटी ई की पहचान हम लोग इस तरह से करते हैं, ठीक है। अब बड़ी ई की पहचान हम लोग इस तरह से यहाँ से लेफ्ट साइड से करते हैं, छोटी ऊ की मात्रा हम लोग इस साइड से करते हैं, बड़ी ऊ की इस। अब आते हैं हम लोग री में।
री, री की क्या करते हैं, ये हर हर व्यंजन के नीचे में लगाते हैं, ठीक है, हर व्यंजन के नीचे में। अब आते हैं ए, ए में कोई मात्रा नहीं होता है, लेकिन मतलब इसमें कोई भी मतलब इसकी कोई पहचान किस तरह से हम लोग करते हैं, जैसे हम लोग लिखते हैं केला, तो इसमें से कोई इसमें डंटी दिया हुआ नहीं, इस तरह से ये गलत हो जाएगा। लेकिन जब हम लोग इसको एक पढ़ते हैं तो केला, तो इसमें से हम लोग को ये मात्रा जो है ये लग जाता है। अब आते हैं अय, जैसे कैसा, अय डबल ये मात्रा लग गया। ऐ, ओ, ओ की मात्रा की पहचान हम लोग इस तरह से करते हैं। अब आते हैं औ, औ, ये सारा हमारा मात्रा की पहचान हो गया। इस तरह से अब बुक में पढ़ते हैं, जैसे अ की कोई मात्रा नहीं होती, जैसे मैं बता चुकी हूँ, तो क प्लस ल प्लस मा, तो क के साथ हमारा हमारा अस्वर जो है वो जुड़ा हुआ है, तो इस तरह से हम लोग को वो दिखता नहीं है, लेकिन इसमें जुड़ा हुआ है, तो इसमें पढ़ते रबड़, अमर, खबर, अजगर, अफसर। अब आते आ की मात्रा। आ की मात्रा में बचा बताई ना पहले कि इस इसकी पहचान इस तरह से होती है, जैसे पढ़ते इसको अब हम लोग टान के पढ़ेंगे, क प्लस आ की मात्रा प्लस रा, कार। इसको हम लोग पढ़ सकते हैं टान के नहीं, क्योंकि इसमें आ की कोई मात्रा नहीं होती, इसलिए मात्रा जब नहीं लगी रहेगी तो इसको हम लोग टानेंगे भी नहीं, रबड़, ठीक है। गाजर, काजल, कमला, बादल, तबला। अब आते हैं छोटी ई की मात्रा में। तो छोटी ई की मात्रा इस तरह से हम लोग इसको भी पहले बोल चुकी मैं कि ये हमारा ह्रस्व स्वर होता है, इसको हम लोग ज़्यादा टानते नहीं है, इसको बोलने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, तो इस तरह से हम लोग इसको हल्का सा पढ़ते हैं। जैसे र प्लस व प्लस छोटी की मात्रा, रवि, निशान, हिसाब, किताब, किसान, विमान, हिरन। इस तरह से इसको हम लोग ज़्यादा टानेंगे नहीं। अब आते हैं हम लोग बड़ी ई की मात्रा में। तो मैं पहले बता चुकी हूँ हमारा दीर्घ स्वर है, तो दीर्घ स्वर में क्या करते हैं कि हम लोग जो स्वर इसमें आते हैं उस स्वर को हम लोग थोड़ा उनको उच्चारण जब करते हैं तो थोड़ा हम लोग उसको खींचते हैं, थोड़ा उनको बोलने में ज़्यादा समय हम लोग को लगता है। जैसे घ प्लस ड़ प्लस बड़ी की मात्रा, घड़ी, लड़की, अमीर, बकरी, मछली, दीपक। छ प्लस त प्लस र प्लस बड़ी की मात्रा री, छतरी। अब आते हैं हम लोग ऊ की मात्रा में। तो ऊ की मात्रा को क्या होता है कि ये भी हमारा जो होता है वो ह्रस्व स्वर होता है, इसमें भी हम लोग ज़्यादा इसको बोलने में हम लोग को ज़्यादा समय नहीं लगता, इसका उच्चारण हम लोग हल्का सा करते हैं। जैसे पा प्लस छोटी ऊ की मात्रा प्लस ला, पुल, बुखार, जुराब, गुलाब, साबुन, जामुन। क प्लस छ प्लस बड़ी उ, छोटी ऊ की मात्रा प्लस आ प्लस आ की मात्रा, कछुआ। उस तरह से अब आते हैं हम लोग बड़ी ऊ की मात्रा में। तो ये बड़ी ऊ की मात्रा जो होता है हमारे किस में आता है, ये हमारा दीर्घ स्वर में, किसके, क्योंकि इसको हम लोग बोलने में ज़्यादा समय लगता है, इसको हम लोग थोड़ा टान के पढ़ते हैं। जैसे च प्लस बड़ी ऊ की मात्रा प्लस हा प्लस आ की मात्रा, ये कौन सी मात्रा है, अ की मात्रा, तो हम लोग उसको टानेंगे चूहा, फूल, धूप, चाकू, आलू, पूनम। क प्लस ब प्लस बड़ी ऊ की मात्रा प्लस ता प्लस रा, कबूतर। उस तरह से अब हम लोग आते हैं री की मात्रा में। तो इसको हम लोग क्या पकड़ा है, इसको री की मात्रा जो है ये हम लोग, ये भी हमारा आता है ह्रस्व स्वर में, तो इसको भी हम लोग थोड़ा ज़्यादा टान के नहीं पढ़ते हैं और इसको हम लोग र का साउंड में पढ़ते हैं, र का साउंड में। जैसे री होता है री, तो हम लोग इसको र का साउंड, जैसे म प्लस री की मात्रा प्लस ग, मृग, मृग, हल्का सा पढ़ मृग, री को हल्का सा साउंड में लाएं क्योंकि इसको हम लोग टान ज़्यादा नहीं सकते क्योंकि हमारा जो है तो ह्रस्व स्वर में जो आता है। अब आते हैं हम लोग ए की मात्रा में, ए की मात्रा, तो ये क्या होता है, ये हमारा आता है दीर्घ स्वर में। इसको हम लोग उच्चारण जब करते हैं तो थोड़ा हम लोग इसको बोलने में समय लगता है। तो श प्लस ए की मात्रा प्लस रा, शेर, रेल, खेल, केला, मेला, जेवर। ठ प्लस ठ प्लस ए की मात्रा प्लस रा प्लस अ की मात्रा, ठठेरा। अब आते हैं अ की मात्रा, ये हम लोग को होता है, ये होता है ए की मात्रा, ये होता है अ की मात्रा। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, ये भी हमारा दीर्घ स्वर है तो इसको भी हम लोग अब थोड़ा टान के पढ़ेंगे। जैसे ब प्लस ए की मात्रा प्लस ला, बैल, थैला, भैया, नैया, गवैया, ततैया। स प्लस ए की मात्रा प्लस ना प्लस छोटी ई की मात्रा प्लस का, सैनिक। अब आते हैं हम लोग ओ की मात्रा में। तो ओ की मात्रा ये भी हमारा दीर्घ स्वर है तो इसको भी हम लोग थोड़ा टान के पढ़ेंगे। माँ प्लस ओ की मात्रा प्लस रा, मोर, गोरा, घोड़ा, तोसक, ढोलक, जोकर। क प्लस ओ की मात्रा प्लस या प्लस ला, कोयल। उस तरह से अब हम लोग आते हैं औ की मात्रा में। ये हमारा क्या होता है, ये हमारा दीर्घ स्वर होता है, ठीक है। तो इसको हम लोग पढ़ते हैं क प्लस औ की मात्रा प्लस आ, कौआ, दौड़ना, चौड़ा, नौका, लौकी, खिलौना। पा प्लस औ की मात्रा प्लस धा प्लस अ की मात्रा, पौधा। अब आते हैं हम लोग अनुस्वार। जो अन्न होता है, अन्न, अन्न से अंगूर, तो वो जो अन्न होता है वो हमारा होता है अनुस्वार। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, अनुस्वार, ठीक है। अब इसको हम लोग नाक, नाक के साउंड से हम लोग पढ़ते हैं, नौ, नौ, ठीक है। प प्लस अनुस्वार की मात्रा प्लस खा, पंख, रंग, ना का साउंड आ रहा, ना, रंग, गंगा, डंडा, पलंग, चंदन। ल प्लस अनुस्वार की मात्रा प्लस गा प्लस बड़ी ऊ की मात्रा प्लस रा, लंगूर।
उस तरह से अब हम लोग आते हैं चंद्र बिंदु, जो हमारा ये चांद के, इसके लिए चंद्र बिंदु इसके लिए बोलते हैं क्योंकि चांद के जैसा बना रहता है, उसको हम लोग ऊपर बिंदु लगाते हैं। तो ये होता है हमारा चंद्र बिंदु। तो इसको भी हम लोग क्या करते हैं कि मतलब ना, ना के साउंड से ही इसको हम लोग पढ़ते हैं। जैसे हम लोग क्या होता है, दा प्लस आ की मात्रा प्लस चंद्र बिंदु प्लस ता, दांत। तो दांत ना आ रहा है ना, चंद्र बिंदु को हम लोग क्या कहते हैं, दांत। ना के साउंड में आ रहा है। सांप, कांच, झांसी, बांसुरी, चांदनी, गा प्लस आ की मात्रा प्लस चंद्र बिंदु प्लस वा, गांव। तो इस तरह से हमारा होता है मात्राओं का परिचय। तो I think आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा कॉन्सेप्ट।